सही बच्चों को नमस्कार। बात हो रही है Cengage Calculus की, बात हो रही है क्लास ट्वेल्थ आर डी शर्मा की, एलेवेंथ आर डी शर्मा की, जो भी आप कहें आर डी शर्मा की बात हो रही है, एम एल अग्रवाल की बात हो रही है, एन सी ई आर टी की बात हो रही है, मैथमेटिक्स की। मैं इसका टॉपिक Differentiation डिस्कस कर रहा था, इसके तहत मैं इनवर्स फंक्शन जो आपकी होती है, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन, उनकी डेरिवेटिव की बात कर रहा हूँ, not by first principle, direct. ठीक है, तो आज हम बात करना चाहते हैं कॉस इनवर्स एक्स को डिफ्रेंशिएट करिए। हमें कॉस एक्स का Differentiation मालूम है, तो हमने साइन का बताया भी था। जिसको डेरिवेटिव करते हैं क्या करते हैं, उसको वाई एज्यूम कर लेते हैं, कॉस इनवर्स एक्स। अब प्रॉब्लम तो इनवर्स क्रिएट कर रहा है, तो इनवर्स को यहाँ से हटा दो, तो इनवर्स को हटा दें क्या आएगा, ये ये आएगा कॉस वाई बराबर एक्स। ठीक, अब आप डिफ्रेंशिएट कर दो, differentiating with respect to x, तो इधर क्या आने वाला है, d by d x of cos y is equal to d by d x of x. अब वही दिक्कत फिर आ रही है कि भाई ये y का फंक्शन है और y का फंक्शन अकेला y होता है तो लिख देते हैं d y by d x, लेकिन y का फंक्शन x के रेस्पेक्ट में थोड़ी होगा, तो हमने कहा इसको लिख दें d by d d y of cos y, हो गया। अब चूंकि डी वाई से डिवाइड किया है तो डी वाई से मल्टीप्लाई भी कर दें, और x का वन होता है। अब कॉस वाई का डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस का sine y into d y by d x is equal to one. तो जब यहाँ से डी वाई डी एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो माइनस का वन अपान साइन वाई आएगा, तो आंसर तो मेरा आ गया, लेकिन y मेरा एजम्पशन था, y is not given in the question, तो y को गायब किया जाए। कैसे y को गायब किया जाए, बोले y को गायब करना है, लो गायब कर दिया। <laughs> डुंडा साइन क्या करोगे, देखो y को गायब करने का मतलब होता है मुझे x के टर्म में लाना है, तो साइन y को लिखेंगे under root one minus cos square y, और कॉस वाई की वैल्यू क्या है, x है, तो आएगा minus one upon under root one minus x square. यही आपका d by d x of cos inverse x है। जरा ध्यान से समझिएगा, साइन इनवर्स एक्स का Differentiation one upon root one minus x square होता है और कॉस इनवर्स एक्स का वही होता है लेकिन नेगेटिव होता है। ठीक, तो ये आपका कॉस इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव है। Next in the next video. नमस्कार।